तो हलो नमस्तिया स्टार्गूस अस्टेकार केम छो नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है टीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक्डाउन हुआ जब ये लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया क्योंकि यहां पर खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं के बच्चे हैं और कुछ काम लेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलोमेटर दूर एक गाउं में बेजा राशन खरीदे के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते वे उन्हें अन्हें अपना मास निकाल लिया तो पोलिस वालने का उन्सेक यह मास पेंड मास पेंड़ तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्हेंने किया नहीं पर आए उन्हें यह कहानी बयान की और मैंने से Κहा जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वही आपने किया और नहायति बेवकूफी की चीज़ की प्रद्फर के दिमाग से निकल गया है सोचा कि बात कर रहा हूं तो मुझे दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वहां अब जिसको ये बात समझ में नहीं आरी कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूँ वो मेरी बात गोर से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत तुक दायक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका स्यम खो देना खोब खो देना वो उससे बरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिंट है उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा गलती हमसे हो गई और जो नेगिटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरेंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को महले से शहर को शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मेंट नहीं कि बाहर मत जाओ सोशल कैधरिंज ना करो यही कहा है ना दोस्त यारों से ना मिलो आइसोलेशन में रहो, घर में रहो परिवार के साथ रहो, परिवार के साथ बग गुसारो ये सब किस के लिए? उनके लिए? नहीं, हम सब के लिए नमाज पढ़ना है घर पे पडू मुझापाट करनी घर पे करो बश्पन में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है, तो अगर भगवान के घर जाना, अल्ला के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है, तो निकलो भाग, मनना तो एक दिन सब को है, लेगिन क्या कोई मनना चाहता है, यह यहां पर आके, यह बात चेंज कैसे हुई, इंडिया के आवाम को, इंडिया के पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ पुलीस का साथ देना गवर्मिन्ट का साथ देना डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मिन्ट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हो अगर आपके आक्शन सही होते तो ये लॉग डाउन अभी तक के खत्म हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते ग्रूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठ्टों पर डंडा नहीं मारते आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वाले को मजा रहा है किसने रोका है आपको वर राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंता जाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो, कलवस पहनो अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सेज जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, फिर भी वो अठारा अठारा घंटे काम कर रहे हैं किसके लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपाथ, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती, आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभारें, और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पे बैठें, और वो भी आप नहीं निभारें, मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ, जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे, जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो, उन्होंने निकलना शुरू करती है, कमान है, अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, पुलीस वाले अपनी जान आप उनकी भी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, ये कमाल है, डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए, नर्सेस आपकी जान बचाने के लिए आए, और आपने उनके पत्तर बरसा दिया, जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है, वा, वो हॉस्पिल से भाग रहा है, भाग के जाओगे कहा, किस और भाग रहे हो, जिन्दकी के और भाग रहे हैं, या मौत की और भाग रहे हो, अगर ये डॉक्टर तुम्हारे इलाज नहीं करते और पुली सडकों पर नहीं होती, तो चंद लोगों की वज़े से, जिनके दिमात में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बहतर है कि ये बिना खाए पिये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकई में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है हाह लेकिन चंद जोकरों के वज़े से ये बीमारी पैली जा रही है अगर आपके अक्षिक ऐसे gibi होते तो पुलीस की रियाक्षिन वचे नहीं होते अगर आपके अक्षिक ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वारिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पर लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया है लेकिन इन चंद लोगों कि वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वरवाप बड़े भाद वरवाप कि इतने भाद वर इतने तकत वरवाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उनकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आप क्यों आप यम्राज और मलकल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इनन इल्ला है और राम नाम सत्ते है और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे आप रिसाइट करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि यह आगे ना फैले और दूआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे बनेवाद